हेलो फ्रेंड, राधे राधे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ कद्दू, जो कद्दू का पत्ता है उसका चोखा, जिसे हम लोग यहाँ पे कोहड़ा भी कहते हैं। तो हमें इसके लिए करना क्या है कि जो इसके नरम नरम पत्तियाँ हैं कद्दू की, जो ज़्यादा टाइट ना हुई हो, नरम पत्ते हैं जो, सिर्फ उनको लेना है। तो हम उन पत्तों को, नरम नरम पत्तों को तोड़ लो, तोड़ लेंगे। इसका जैसे साग भी बनता है, बट मेरे को अच्छा नहीं लग रहा क्योंकि इसमें जो छोटे छोटे कद्दू लग रखे हैं, इस वजह से मेरा इन्हें छूने का मन नहीं है। सो फिर भी मैं इसके कद्दू के पत्तों की जो चोखा बनता है, मैं वो आप लोगों को दिखाती हूँ कि मैं कैसे बनाती हूँ। तो मैं आज ये जो चोखा बनाने जा रही थी, तो मैंने सोचा ये जो रेसिपी है मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। बहुत ही आराम से और बहुत ही कम समय में बन के तैयार हो जाती है, बहुत ही अच्छी लगती है ये सब्ज़ी। तो जो नरम नरम पत्ते उसे ले लेना है। तो कद्दू के पत्ते हैं जो गलते नहीं हैं जल्दी, तो इसके लिए हमें क्या क्या करना है, इसके साथ हमें जो अरवी का पत्ता होता है जिसकी हम पकौड़ियाँ वगैरह खाते हैं रिकवच की, हमें वो पत्ता ले लेना है। उन पत्तों के कुछ पत्ते उसके लेकर फिर हम इसको अच्छी तरीके से धो लेंगे। अच्छी तरीके से हम धो लेंगे ताकि इस पे जो मट्टियाँ वगैरह लग जाती हैं तो वो सब साफ़ हो जाए। तो देख सकते हैं अच्छी तरह से धोने के बाद हम कढ़ाई में उसे बिना किसी तेल, बिना किसी चीज़ के हम उसे क्या करेंगे, कढ़ाई में डाल देंगे। डालने के बाद इसके ऊपर हम थोड़ा सा जो है नमक डाल देंगे ताकि जो हमारा साग है ये गले, पत्ता है जो हमारा गलने लगे। ये जो <laughs> मेरे साथ साथ लगी पड़ी है, ये पीछा नहीं छोड़ती, लड़की है मेरी, तो मैं जो करूँगी वो पीछे पीछे बस लगी रहेगी। तो अब देखिए मैं इसमें नमक डाल दूँगी। नमक डालने के बाद अब हम इसे ढक देंगे, ढक के छोड़ देंगे ताकि ये गल जाए पूरा। तो देख सकते हैं जो हमारा पत्ता है नमक की वजह से और गर्म होने की वजह से थोड़ा गल गया है। अब हम इसे क्या करेंगे, पलट देंगे ताकि जो ये पत्ता है जो पानी छोड़ रहा है, देखिए पत्ता जैसे हम इसे जब डालेंगे, पानी गर्म करेंगे तो अब ये अपने आप ही पानी छोड़ने लगेगा। अगर नहीं भी छोड़ता है तो आप इसमें थोड़ा आधा गिलास करीब पानी आप डाल सकते हैं ताकि ये हमारा जो पत्ता है वो गल जाए। तो देख सकते हैं जब हमारा पत्ता इस तरीके से गल जाएगा तो इसे या तो आप, आपके पास खुननी होगी उसमें खन सकते हैं, या फिर आप कलछुल से भी इसे मथ सकते हैं। मैं इसके क्या करूँगी, देख सकते हैं अब इसे मैं थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। उसके बाद मैं ले लेती हूँ मिर्चा, हरी मिर्च अपनी जैसे जितना हमारी क्वांटिटी है हमारे पत्तों की या जितना तीखा आप चाहते हैं उस हिसाब से आप मिर्च ले लीजिए, लहसुन ले लीजिए और उसके बाद नमक जो भी है वो हम ले लेंगे। लेने के बाद अब ये जो हमारा हमने जो ये पैटर्न तैयार किया है इसको हम जैसे ही थोड़ा ठंडा होता है तो हम इसे, मैं तो सिलबट्टे पे ही इसे दरदरा करके पीस लाती हूँ। इसको ज़्यादा मिक्सर में नहीं करना है, क्योंकि मिक्सर में अगर आप डालेंगे तो पता नहीं चलेगा, पेस्ट ये बन जाएगा। तो हमें पेस्ट नहीं बनाना है, हमें सूखा ही साग की तरह रखना है। तो या तो आप उसे कढ़ाई में ही खन सकते हैं या खननी के हिसाब से आप उसे मुलायम कर दीजिए। मैं इस तरीके से सिलबट्टे पे मैंने लहसुन मिर्चा और जो साग था निकाला मैंने कढ़ाई से, इस पे देख सकते हैं मैंने किस तरीके से किया है। इस तरीके से जो पैटर्न है आपका मिक्सर में नहीं होगा, उसके अंदर बहुत ज़्यादा बारीक हो जाएगा। इसमें हल्का सा मुलायम बस करना है। उसके बाद हम कढ़ाई चढ़ा लेंगे। कढ़, जो कढ़ाई में से मैंने निकाला है उसे खंगाल के हल्का सा फिर से मैंने उसमें जैसे तेल डाल दिया। तेल डालने के बाद हम लहसुन है, दो चार कलियाँ हैं, हम लहसुन डालेंगे काट के और उसके बाद दो मिर्चें डाल देंगे तड़के के लिए। तो जैसे ही हमारा तड़का जो है लाल हो जाएगा, उसके बाद जो हम पीस के लेकर आए हैं कद्दू के पत्तों को, उसको हम इसमें डाल के अच्छी तरीके से इसको इसमें जो है मिला देंगे, अच्छी तरीके से इसे पका लेंगे। तो अच्छी तरीक़ा से, अच्छी तरीके से पकाने के बाद अब देख सकते हैं ये जो मेरा जो चोखा है, ये एकदम ही रेडी हो चुका है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि इसके अंदर और ये मुलायम भी काफ़ी हो चुका है। तो आप भी मेरी इस रेसिपी को बना के देखिए और खाइए फ्रेंड, बहुत ही फिर कमेंट करके मुझे बताइएगा कैसा लगा कैसा नहीं, और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड।